और हमारे पिछले अध्यान में हमने यह देखा कि संपूर्ण सूसमाचार होता है एक स्वच्छ विवेग रखना और हम सब मसी में स्थापित किये गए है मसी हमारे अंदर है इसके लिए प्रभू की स्थूती हो परन्तु उससे भी अद्भुट सत्य यह है कि मैं मसी में ही मैं आपको कुछ बताना चाहूंगा इसे कृपिय ध्यान से सुनिये और आज सबसे बड़ी समस्य जो मसीयों के साथ है वा यह है कि वे लोग अकेले का जीवन जीते हैं संगती के बिना जीवन जीते हैं और वे लोग सोचते हैं कि मसीयत जो है वो अकेले में कुछ करने वाली चीज है जैसे कि मैं स्वे मसीख के समान बनूँ और यह केवल तभी होगा जब आपके पास असन तुलित अनुभाव और ज्ञान होगा कि मसी मेरे अंदर है हम में से अधिकतर लोग इसी के विशें में सोचते हैं और बहुत सारे गीच जो हम गाते हैं वो इसी के विशे में रहता है कि मसी मेरे अंदर है परन्तु यदि केवल आप इसी के विशे में सोचते रहेंगे तो यह केवल एक तरफा सूसमाचार हो जागा और आज बहुत सारे मसी ऐसे ही है परन्तु सूसमाचार का दूसरा पहलू भी है जहाँ पे हमें एक दूसरे के साथ संगती रखना और कलीस्य का निर्मान करना है और यहाँ समझ के वल तभी आती है जब हम इस बात को ग्यात करें कि मैं मसी में हूँ मसी मुझ में है यह तो एक विक्तिगत चीज है भाई मैं आपकी कोई परवा नहीं करता तेरे को तेरी समस्य होगी परन्तु मसी मेरे अंदर है मैं ठीक हूँ परन्तु जब मैं मसी में हूँ यहाँ पर मैं हूँ और मैं मसी के अंदर हूँ और यहाँ पर और भी बहुत सारे चीज़े हैं जो मसी के अंदर हैं और एक और वेक्ति वह भी मसी के अंदर है तो मैं पाता हूँ कि मैं मसी के अंदर अकेले नहीं हूँ और बहुत सारे लोग हैं जो मसी के अंदर हैं मैं किवल अकेला ही उसके अंदर नहीं हूँ चेहरा उसकी भाषा पसंद नहीं आये लेकिन परमेश्वर ने ऐसा ही चुना है कि हम एक साथ रहें और आप जानते कि कैसे मल्याली मल्याली के साथ मेल जोल रखते हैं तमिलियन तमिलियन के साथ मेल जोल रखते हैं वे आपस में एक दूसरे से मिले रहते हैं और एंग्लो इंडियन्स के वाल एंग्लो इंडियन्स के साथ ही मेल जोल रखते हैं और एक जाती के लोग दूसरे अपने स्वेम की जाती के लोगों के साथ ही अच्छे से मेल जोल रखना जानते हैं, दूसरे के साथ नहीं मिलते हैं वे लो और आप जानते कि आज जो मुझे थोड़ा बहुत तमिल बोलना आता है वो मैं कैसे बोल पाता हूँ क्योंकि मैंने इंकार कि अपने आपको मल्याली कहलाने से और मैंने कहा कि मैं मसीह हूँ क्योंकि मुझे Tamil नाड के अंदर इतने सरे भाईयों और बहनों से मिलना होता है इसलिए मैं उनसे यह नहीं कह सकता कि मुझे माफ कर दीजे मैं आपसे बात नहीं कर सकता क्योंकि मुझे आपकी भाशन नहीं आती यदि मेरे तमिल का व्याकरन पूरा गलत रहता फिर भी मैं बोलने की कोशिश करता हूँ और मैं जानता हूँ कि बहुत सरे अच्छे तमिल भाई और बहन है यदि मैं उनसे गलत व्याकरन में बात करूँ वो मुझे शमा करेंगर मेरी सुनेंगे और कमसे का मैं ये तो कहेंगे रहे ये भाई प्रयास तो कर रहे तमिल में बात करने का यद पी उसका ग्रामर गलत है वैसे यदि मैं हिंदी भाशी भाई के पास जाता हूँ तो मुझे से हिंदी में बात करता हूँ क्योंकि मसीह में कुछ भी अंतर नहीं है मैं आप से एक प्रश्ण पूछना चाहूंगा क्या आप पहले एक तमिलियन है या पहले आप एक मसी है क्या पहले मल्याली है या पहले मसी है क्या पहले सिक्षित है या पहले एक मसी है क्या आप अनपड है या मसी है और मसी के अंदर यहां सारी जो भेदभाव हैं वो मिट जाते हैं और यहां सारी बाते हमारे बीच में विद्धिमान रहेंगी लेकिन इससे हमारे संबंद में कोई असर नहीं पड़ेगा और मसी में होना अद्भुत बाद लेगा परंतु यदी मैं किवल यही सोचू कि मसी मेरे अंदर विराज माना है तब मैं दूसरों को नजर अंदाज के सकता हूँ परंतु सत्य का दूसरा पहलू भी है और वह यह है कि मैं मसी में हूँ और जब यहां बात आती कि मसी मुझ में तो मैं इसे चुनता हूँ आपने चुना है कि मसी आपके अंदर आ करके वास करें मैंने कहा कि प्रभू जी मेरे जीवन में आ जाए परंतु जब आप कहते हो कि मैं मसी के अंदर हूँ तो यह मसी है जिसने आपको चुना है कि वो चुनता है कि कौन उसके साथ वास कर सकता है और वो ऐसे लोगों को भी चुन सकता है जो मुझसे ठीक विप्री हो और यदि ये शुमसी ने उस वेक्ती को चुना है तो मैं कैसे उस वेक्ती को ठुकरा सकता हूँ तो हमें इस अद्भुट सत्य पे और ज़्यादा मनन करना है कि मैं मसी में हूँ और यह सूसमचार का दूसरा पहलो और एफीसियों की पत्री तो इसी से भरी हुई है और यदि हम इसके विशे में नहीं सोचेंगे तो हम कभी भी जिस रिती से परमेश्वर चाहता उस रिती से कलीसया का निर्माण नहीं कर पाएंगे और आप एक किवल तमिल कलब का ही निर्माण कर पाओगे या आप एक मल्याली कलब का निर्माण कर पाओगे या हो सकता कि सिक्षित लोगों का कलब निर्माण कर पाओगे या गरीब लोगों का कलब निर्माण कर पाओगे परन्तु ऐसी कोई भी वस्तु नहीं है परन्तु जो कली से उसमें हर प्रकार के लोग पाए जाते हैं और वे सब के सब मसी में एक होते हैं वे सब के सब मसी में एक हैं और यह जो है सत्य के दो अलग अलग पहलू है मसी मुझ में है और मैं मसी में हूँ और जब मैं ऐसे मसीहों को देखता हूँ जो कहते कि मैं मसी में हूँ अपना एलेटिगा जीवन जी थे हैं तो वो एस सत्य के दूसरे पहलों को भूल जाते हैं कि मैं मसी में हूँ और उसके साथ साथ मेरे साथ साथ और भी बहुत सारे लोग हैं जो मसी के अंदर में पाए जाते हैं और वरजित्र जो मेरे दिमाग के अंदर है मैं हरे एक चीजों को चित्रों में सोचना पसंद करता हूँ क्योंकि इसी रिती से येश्व ने सिखाया, उसने चित्रो में लिखाया और उसने हवा, पानी, नमक इन सारी चीज़ों को दारन लेकर चे सिखाया और घर के विशे में सिखाया, घर की निव के विशे को लिए घर के सिखाया और इसलिए मैं अपने मस्तिश में इसका इसलिए से चितरन करता हूँ और यहां एक वेक्ति है जो किवल इसके विशे में सोचता है कि वह मसी में है परन्तु इसको नहीं सुस्ता की मसी उसमें है और यहां एक जिम के बाहर लगे हुए चित्र के समान है और क्या आपने जिम के बाहर ऐसे चित्रों को लगा देखा जहां पर एक विक्ती जो बहुत बॉडी बना करके उसकी फोटो लगी रहती है और उसके सौ से भी ज्यादा मासपेशी बाहर निकले रहती है और हम तो जानते भी नहीं कितनी मासपेशी होती है करके परन्तु यह जो चित्र है उससे थोड़ा सा भिन्य चित्र है परन्तु ये एक ऐसे मनुष्य का चित्र है जिसका आधा हिस्सा पूरा मस्कुलर है परन्तु जो उसका दाहना हिस्सा है वो बिल्कुल हड़ी जैसा है और वो वेक्ति कह रहा है कि आ करके इस मेरे जिम में आ जाओ इसे जॉइन कर लो तो मैं कहूंगा कि ने मुझे आपके जिम में नहीं आना है और ऐसे ही तो मसी हैं आज वे कहते हैं कि मसी मेरे अंदर है परन्तु आप मसी के अंदर हो की नहीं भाई और बाकी लोगों के साथ आप अंदर हो की नहीं और आप कहोगे कि बहुत कखीर है भाई अरे इन लोगों को मैं संडे एक बार देख ले तो यही बहुत बड़ी बात इससे ज़्यादा मैं इन लोग का चेहरा देखना ही नहीं चाहता हूं तो आप अनंत काल में क्या करो क्योंकि आपको तो इन लोगों के साथ हमेशा हमेशा के लिए वहाँ पे रहना पड़ेगा आप कहते होगे कि नहीं वो वेक्ती तो मुझसे बिलकुल अलाग है में उसके साथ नहीं रह सकता और वो कहेगा कि आप उससे बिल्कुल अलाग हो और कल मैं केरला में था और वहाँ पे एक भाई ने बहुत अच्छी कहानी बोल के बता है जिसे मैं आज भी याद करता हूँ और मुझे पूरा पूरा तो याद नहीं परन्तु जैसा मैंने उस कहानी को समझा मैं आपको उसी तर्ज पे बताना चाहूंगा और दो लोग थे जो जहाज में यात्रा कर रहे थे और ये बड़ा सा जहाज थे जहाज जहां पे आपको रहने में कमरें मिलते हैं एक बड़ा सा जहाज जिसमें दो छोटे कम रहे थे और ये जो दो लोग थे ये एक ही रूम में रहे थे और एक वेक्ति बिशप था और उसके पास बहुत पैसा था और उसने उस वेक्ति को देखा जो उसके साथ यात्रा कर रहा था और उस रूम में रहता था और उस बिशप ने सोचा कि यह वेक्ती तो धूर्थ लग रहा है मेरे को इस पाड़े में पैसा रखना सुरक्षित होगा की नहीं होगा तो उस ने कहा कि मैं इस जहाज के कप्तान के पास जाऊंगा और उसलिए वो बिशप जाता है और कैप्टन से कहता है कि मेरे सारे पैसे को आप एक तीजोरी में रख दो क्योंकि जो आदमी मेरे संग जारा मुझे नहीं पता वगा कैसा होगा शाए चोर हो और कप्तान ने कहा बिल्कुल ठीक है मैं आपने पास रख लोगा और उसलिए इससे पहले कि आप आते है और उसलिए कि एक बिशप मेरे साथ रह रहा है और मुझे नहीं पता कि वो बिशप कैसा होगा यह आप मेरे पैसे रख लोगा और इसलिए मैंने उस वेक्ती के भी पैसे अपने पास रख लिये हैं और आप सोच रहेंगे कि वो दूसरा भाई आपके जितना आत्मिक नहीं है और हो सकते कि वो आपके विश्रे में क्या सोच रहे आपको पता है यह हमारे लिए भला है कि हम अपने आपको दीन और नमर करें और ऐसा ना सोचे कि दूसरा मेरे बारे में क्या सोच रहा है जैसा मैं सोच रहा हूँ उसके बारे में हो सकता वो ऐसा मेरे बारे में सोच रहा होगा और यह बहुत यद्बुद बात है इन सारे चीजों को सोच रहा कि कैसे इस्चुमस इन सारे अंतर को बिटा देता है झाल झाल